शहनशाह अजीम शान शहनशाह के लिए शाही थाली प्रस्तुत की जा रही है। और आज दाल मैं इसमें बनाऊंगी अपने न्यू न्यू पॉट में।
खत्म।
खत्म, फिनिश, समाप्त।
फिनिश, समाप्त।
Hi everyone, good morning, welcome back to the channel. आज है सेकेंड ऑफ जनवरी, अभी सुबह के बज रहे हैं दस और हमारी चाय अभी होने जा रही है। और कल रात को एक तारीख का VLOG अगर आपने नहीं देखा है तो कल का VLOG जाके ज़रूर देखिएगा। काफ़ी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मैंने उसमें शेयर की हैं। हमने फर्स्ट ऑफ जनवरी अपने स्टाइल में सेलिब्रेट किया था, काफ़ी कुछ खाने के लिए बनाया था, इसलिए किचन बहुत ज़्यादा उथल-पुथल हो गया था। लेकिन रात मैंने उतना ज़्यादा क्लीनिंग नहीं किया था, वो इसलिए क्योंकि बहुत रात हो गई थी और अगले दिन फिर अगर वर्किंग होता है ना तो आप टेंशन में रहते हो कि आपको सब कुछ एकदम नीट एंड क्लीन करके जाना है। लेकिन आज संडे था तो इसलिए मैं ज़्यादा बॉदर नहीं हुई कि सुबह उठ के आराम से ही तो काम करना है, किसी को ना ऑफिस जाना है ना स्कूल की हड़बड़ है, तो एकदम छुट्टी वाला माहौल था। तो इसीलिए अभी सुबह उठे हैं, चाय पीऊँगी, उसके बाद आ, मैं किचन क्लीनिंग स्टार्ट करूँगी। किचन वैसे मैं बर्तन वगैरह सब डिश वॉशर में डाल देती, लेकिन देखिए कितने सारे बर्तन कल शाम ही मैंने धोए थे। तो बर्तन इसमें डालने का मतलब है पहले ये सारे बर्तन निकाल के सेट करो। और कभी-कभी जब आपके पास बहुत सारे काम आगे दिखते हैं ना तो आप स्किप कर जाते हो, तो ये बर्तन निकाल के रखने के चक्कर में मैंने इसमें बर्तन धो के नहीं डाले। तो अभी मैं इसको खोल करके थोड़ी देर छोड़ रही हूँ ताकि इसमें थोड़ी सी धूप लग जाए, क्योंकि मैंने स्टीम के साथ ही इसको छोड़ दिया था, रात में स्टीम इसका नहीं निकाला था। तो थोड़ा थोड़ा सा ना पसीजापन है बर्तनों में, वो निकल जाएगा, फिर मैं इनको सेट कर दूँगी। और मौसम आप यहाँ पे देख सकते हैं, काफ़ी धुंधला सा मौसम है, लेकिन धूप काफ़ी अच्छी निकली थी।
अरे हाँ,
चाय बन गई। इस लड़के ने दबोचा हुआ है, चाय नहीं पीने दे रहा है।
आज हमने प्लान कर लिया क्या करना है।
क्या करना है, जैज़ म्यूज़िक लगा के सिद्धार्थ की मालिश हो गई आज।
सिद्धार्थ की सरसों तेल से मालिश होगी गरम करके, और ब्लूटूथ स्पीकर में चलता रहेगा जैज म्यूजिक।
और म्यूज़िक चलेगा जैज़।
क्या बेटा हैं, देसी स्टाइल में गाने विदेशी और तो तुम देखे हो ना बेटा।
<laughs> और एकदम <laughs> धूप बहुत अच्छी है। चलो ना चाय पी लो, ठंडी हो जाएगी नहीं तो। बेटा जाने दो, जाने दो, फिर आ जाएंगे पापा।
चलो चलो लेट्स बेटा देखो चाय और तुम्हारे गोदी में मैं चाय को प्रेफरेंस दे रहा हूँ।
तसल्ली वाली चाय के बाद में मैं अपने काम में लगूंगी। और कुछ काम है जिनको मैं सैटरडे संडे कभी भी छोड़ना नहीं चाहती हूँ, कभी कभार छोड़ भी देती हूँ, मूड पे डिपेंड करता है। लेकिन लॉन्ड्री एक ऐसी चीज़ है जिसको मैं एवरी डे करती हूँ। बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि आप रूटीन शेयर कीजिए कि किस तरीके से आपका लॉन्ड्री का रूटीन रहता है। तो मेरा रूटीन का मैंने एक थंब रूल बना लिया कि एवरी डे आपको करना ही करना है। अगर आप एक भी दिन छोड़ दोगे तो फिर वो इकट्ठी हो जाती हैं और एंग्जाइटी किसी आपको कुछ नहीं देती हैं।
तो एवरी डे थोड़े ही से ही जितने भी कपड़े होते हैं मैं अपने वॉश करके रख देती हूँ। और सर्दियों में तो आपको और भी सतर्क रहना होता है, क्योंकि जैसे ही सुबह आप देख लो धूप निकली है तो आपके कपड़े तैयार होने चाहिए सूखने के लिए। कई बार ऐसा होता है ना कि दो या तीन दिन तक धूप नहीं आए तो ऐसे में आपके कपड़े इकट्ठे हो जाते हैं, और अगर मान लो एक दो दिन पहले आपने और कपड़े ना धोए हों तो सोचिए कितने इकट्ठे हो जाएंगे। इसलिए एवरी डे धोने का कपड़े जो रूटीन है वो सबसे बेस्ट है। मैंने वीकली लॉन्ड्री रूटीन भी फॉलो करके देखा है, ऑल्टरनेटिव पे भी फॉलो करके देखा है, या वीक में दो बार भी फॉलो करके देखा है, लेकिन उससे कुछ नहीं होता है, सिर्फ एंग्जाइटी बढ़ता है। मैंने ये भी फील किया है, क्योंकि जब आप एवरीडे लॉन्ड्री करते हो तो थोड़े से कपड़े होते हैं, सुखाने में आसान, उठाने में आसान, डालने में आसान, फोल्ड करके रखने में आसान, तो वो एक एवरीडे रूटीन में आ जाता है। लेकिन अगर आप इकट्ठे ढेर सारे धोते हो, सुखाते हो, तो फिर आ, मेरे बस का तो नहीं मुझे लगता है अब ये चीज़। तो मेरी तो आदत है कि एवरी डे मैं किसी ना किसी के कपड़े वॉश कर लेती हूँ। किसी दिन बेडशीट कर लिया तो किसी दिन और एक्स्ट्रा स्टफ़ कर लिया, किसी दिन डोर मैट्स कर लिए, इसी तरीके से। लेकिन मेरी मशीन चलती ज़रूर है हर दिन, हर दिन मैं अपनी मशीन को रन करती हूँ। तो ये रूटीन सबसे बेस्ट है अकॉर्डिंग टू मी, अगर आप फॉलो करें तो। और ये खीर हमने यहाँ डाइनिंग टेबल पे ही छोड़ दिया था, एकदम ठंडी ठंडी खीर है, वो भी मिट्टी के बर्तन में रखी हुई, उसी में बनी हुई। तो सुबह सुबह ना फटाफट इन्होंने चाय के थोड़ी देर बाद मुझसे खीर मांग लिया कि अब मुझे खीर दे दो। एकदम आइसक्रीम जैसी हो गई थी और बहुत डिलीशियस लग रही थी। बासी खीर तो ऐसे भी बहुत अच्छी लगती है। और उसके बाद मैं किचन में यहाँ पे लग गई हूँ काम करने के लिए। देखिए बर्तन ज़्यादा नहीं होते हैं, डिनर के बाद के बर्तन थे तो थोड़े ही थे, लेकिन होता क्या है यहाँ का बेसिन इतना छोटा है कि ऐसा लगता है कि हे भगवान बवाल है, जैसे पूरा दो चार बर्तन डालो आप बेसिन में और वो उफन उफान मारने लगता है पूरा। तो ऐसा लग रहा था जैसे बहुत सारे बर्तन हैं, लेकिन जस्ट टू मिनट्स में ये सारा जो इस इस साइड का जो स्लैब है वो खाली हो गया था। और आज पूनम एक्चुअली छुट्टी पे है, उसके बेटे का बर्थडे है, तो आज छुट्टी पे रहेगी, तो इसीलिए मैं ये सारा काम कर रही हूँ। अदरवाइज़ पूनम ही बर्तन वगैरह वॉश करके डिश वॉशर में डाल देती है। क्योंकि मुझे ही सारा काम करना है तो इसलिए मैंने सोचा जितनी जल्दी सुबह मैं इन सारे कामों को निपटा दूँगी उतना मुझे समय मिलेगा, क्योंकि आज है संडे का दिन, तो हम हर चीज़ को नहीं छोड़ सकते ना। जो बेसिक बेसिक चीज़ें होती हैं लाइक झाड़ू पोछा करना, बर्तन, किचन क्लीन करना, खाना बनाना, वो तो हमें करना ही पड़ेगा। और आज वैसे भी मुझे खाना कुछ बनाना नहीं है, जो कल मैंने पूरी और खीर और ये सब बनाया था उसमें से इतना बचा हुआ है कि हमारा दोपहर तक का काम चल जाएगा। तो जस्ट अभी मैं किचन क्लीन करूँगी, घर क्लीन करूँगी, उसके बाद नहा लूँगी।
बेसिन मुझे काफ़ी गंदा लग रहा था तो मैंने सोचा कि उसको हार्पिक से क्लीन कर दें। ये हार्पिक मुझे जो रेड वाला है ना काफ़ी पसंद आता है। वैसे है तो ये बाथरूम वगैरह क्लीन करने के लिए, लेकिन अगर बेसिन वगैरह ज़्यादा आपका पैची हो जाता है, गंदा हो जाता है, ये टैब वगैरह जो हैं बहुत ज़्यादा अच्छे से साफ़ हो जाते हैं हार्पिक से, ये रेड वाले हार्पिक से। तो इसको आप जो है थोड़ा सा लगा करके अच्छे से छोड़ दीजिए पूरे पे, पाँच से सात मिनट इसको छोड़िए, फिर अच्छे से रब कर दीजिए, एकदम चमक जाता है आपका बेसिन, सिंक एरिया एकदम अच्छे से चमक जाता है। तो मैं इसका इस्तेमाल मैंने अलग से रखा हुआ है किचन के लिए, ये बाथरूम के लिए जो है वो अलग से है, ये यहीं पे रहता है और वीक में एक बार इस तरीके से मैं अच्छे से इसी से क्लीन कर देती हूँ। और ये हमारा जो बैटरी है इन्वर्टर, इसमें जो बैटरी है इसमें वाटर फिल करना पड़ता है, तो ये इन्होंने सीख लिया है कैसे करना है, तो यही करते आ रहे हैं सालों से। तो आज क्योंकि संडे था, चेक किया तो इसका पानी बिल्कुल ख़त्म हो चुका था, तो फिर वही फिलअप किया जा रहा है यहाँ पे। मेरा नहाना तो हो गया है, सिद्ध को भी मैंने नहला दिया है और अभी फटाफट मैं बनाने जा रही हूँ खाना। और ये ब्रंच ही हो गया हमारा, क्योंकि ब्रेकफास्ट में एज सच हमने कुछ किया नहीं, सिर्फ हमने चाय और दो टोस्ट जो होते हैं ना रस्क, वही खा लिए थे। तो जस्ट वही जो कल का खाना था वही हम रिपीट कर रहे हैं यहाँ पे, वही सब कुछ सारी चीज़ें खाने वाले हैं। अभी मैं सीधा आपसे मिल रही हूँ मंडे को। कल जो मैंने अभी जो आपने थोड़ी बहुत क्लिप्स देखी वो थी संडे की, मैंने VLOG शुरू किया था कि इसको अच्छे से कंटिन्यू करेंगे और शाम को कुछ अच्छा बनाएंगे, शेयर करेंगे। दोपहर तक हम लोगों ने जो अपने नॉर्मल काम होते हैं निपटाए। सिद्धार्थ की प्रैक्टिस ना पिछले पूरा वीक हस्बैंड अच्छे से नहीं करवा पाए थे, तो पूरे टू आवर्स के लिए कल इतनी बढ़िया वाली उसकी प्रैक्टिस हुई है ना कि वो एकदम परेशान हो गया कि पापा आप छोड़ दो मुझे, आज संडे है। तब जाके उन्होंने छोड़ा है, क्योंकि देखना पड़ता है, नहीं तो वो अपने तरीके से करता रहता है करता रहता है और फिर एट the end पता चलता है कि कुछ कुछ गलतियाँ उसने पिक कर ली हैं और फिर वो गलतियाँ वो कंटिन्यू करता रहता है क्योंकि वो हैबिचुअल हो जाता है उसके। उसके बाद फिर बड़े दिन से सिद्धार्थ पीछे पड़ा हुआ था कि आप लोग स्क्विड गेम देखो। क्यों स्क्विड गेम आप लोग समझ रहे हैं कितना फेमस हो गया है, हर जगह गेम्स वगैरह सब कुछ बनने लगी हैं। न जाने कब से वो हमसे बोल रहा है कि आप लोग देख लो स्क्विड गेम, मुझे बस स्टोरी बता देना, क्योंकि वो एटीन प्लस है, उसको तो दिखा नहीं सकते हैं। बहुत दिन से पीछे पड़ा हुआ था, पीछे पड़ा हुआ था, ज़बरदस्ती उसने बोला कि नहीं देखो। और जब हम देखने लगे तो फिर हम देखते ही रह गए। और पता है आपको, दोपहर से हमने शुरू किया और उसके बाद रात के सवा बारह बजे तक हमने पूरी सीरीज़ कंप्लीट कर दी। और बहुत लंबी, आई थिंक सेवन या एट आवर्स लग गए हमको पूरा देखने में, लगभग इतना सीरीज़ है वो। देखते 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 मन ही नहीं कर रहा था कि उसको अब छोड़ें, अब अगला क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा। उसी में हमने पूरा दिन बिता दिया, कुछ नहीं किया, ना वीडियो मैंने पोस्ट किया और ना कुछ शूट किया। तो अभी मैं मिल रही हूँ आपसे नेक्स्ट डे। अभी है साढ़े नौ बजे का टाइम है, सुबह का लंच, टिफ़िन, हस्बैंड का ऑफिस, हर चीज़ हो चुका है। जस्ट मुझे अब घर के काम स्टार्ट करने हैं। सिद्धार्थ अभी तक सो रहा है क्योंकि फिर हमको लेट हो गया था, साढ़े बारह पौने एक बजे हम लोग सोए हैं, क्योंकि हम इधर अपना देख रहे थे और सिद्धार्थ ने भी फुल डे अपना मस्ती लिया। उसने भी अपने फ्रेंड के साथ खेला, उसके साथ फ़ोन पे खूब सारी बातें करी, फिर ये लोग कुछ ड्राइंग कंपटीशन कर रहे थे, फिर इसने अपनी मूवी जो बच्चों वाली थी वो भी देखी, तो उसने भी फुल टू इन्जॉय किया, हमने भी इन्जॉय किया और बहुत रिलैक्स फील हो रहा है आज। कल इतने अच्छे से कुछ नहीं, सोफ़े पे पड़े होके बस हम सीरीज़ ही देख रहे थे, लेकिन वो एकदम टेंशन फ्री होके बिना किसी काम को किए हुए किया, तो आज काफ़ी एनर्जेटिक लग रहा है और वीक स्टार्ट करने के लिए बहुत सारी एनर्जी अंदर आ गई है। तो चलो अब घर के काम स्टार्ट करते हैं और जस्ट अभी मैं थोड़ा किचन वगैरह क्लियर करती हूँ। सुबह के बाद मैंने काफ़ी कुछ रिकॉर्ड किया बीच में, लेकिन वो सब मैं यहाँ पे शेयर नहीं कर रही हूँ बिकॉज़ ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, तो वो सब मैंने कट कर दिया है। सीधा मैं आज के दिन मतलब थर्ड ऑफ जैन है जब शाम को मिल रही हूँ आपसे, और जस्ट अभी फ्रूट्स वगैरह हमारा खाने का समय है, तो एप्पल पील कर रही हूँ, सिद्धार्थ को खिलाऊंगी, मैं खाऊंगी और उसके बाद फिर किचन में लगेंगे हम लोग डिनर बनाने के लिए। और आज भी मेरा पूरा मूड था बढ़िया सा खाना बनाने का, क्योंकि घर में जब नया बर्तन होता है ना तो उसमें कुछ ना कुछ कुक करने का मन करता ही है। तो खीर बना ली, मीठा उसमें हो गया। आज मैं उसके अंदर बनाने वाली हूँ कुछ और चीज़, क्या बनाने वाली हूँ आगे आपको वीडियो में पता चलेगा। तो अभी मैं ना दाल बनाने जा रही हूँ। आज फिर से एक बढ़िया सी थाली बनाने का मेरा मन हो गया, लेकिन ये एवरीडे स्टाइल थाली है, लेकिन एक रेसिपी बहुत ही स्पेशल है जो मैं आपके साथ आगे शेयर करूँगी। वो मैं अभी बना के रख रही हूँ और अभी के लिए भी हो जाएगी और कल टिफ़िन के लिए भी हो जाएगी। और आज दाल मैं इसमें बनाऊँगी अपने न्यू न्यू पॉट में। तो इसमें रुकिए, पहले इसको ट्रांसफ़र करती हूँ मैं।
अभी मैंने दूध उबाला है, इसको इधर रख लेते हैं। इसमें मैंने खीर बनाई थी ना, तो बहुत ज़्यादा दूध अंदर एकदम जम गया था, क्योंकि एक दिन ये ऐसे रखा भी रह गया। तो अभी मैंने क्या किया है, इसको एक बार पानी उबाला है इसके अंदर अच्छे से, उसको थ्रो किया, फिर अच्छे से रब किया इसको, क्योंकि इसके अंदर हम सोप तो लगा नहीं सकते। फिर दोबारा मैंने इसके अंदर पानी बॉईल किया है, खूब अच्छे से रब किया है, तब जाके ये साफ़ हुआ है। इसको साफ़ करने में थोड़ी दिक्कत होती है। अभी इसमें गर्म पानी है, हल्का सा मैं इसको और करूँगी, उसके बाद मैं इसमें दाल चढ़ा दूँगी। और दाल के लिए मैंने भिगो के रखी है यहाँ पे मूंग दाल, ये भुनी हुई मूंग दाल है, घर पे मैंने भुना था इसको, और थोड़ा सा मसूर दाल। दाल मैंने भिगो के रख दिया था क्योंकि मुझे पता था कि बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा मिट्टी के बर्तन में दाल जैसी चीज़ को पकने में, तो इसीलिए भिगो करके छोड़ दिया था। तो मूंग और मसूर की दाल मैंने इसमें ऐड कर दिया है। धीमी आंच पे ही चढ़ाऊँगी मैं, एकदम धीमी नहीं बट मीडियम लो फ्लेम पे। जस्ट इसमें हल्दी और नमक ऐड कर दिया है मैंने। आलू गोभी की भुजिया आज मैं दूसरे स्टाइल में बनाने वाली हूँ, तो इसके लिए मैंने एक पैन में थोड़ा हल्दी नमक डाला है और इसके अंदर धुली हुई गोभी डाल दी है। इससे थोड़ा गोभी डिसइनफेक्ट भी हो जाएगी और हल्का सा मुझे इसमें बॉयल भी लगाना है, तो उबाल लिया है उधर। और जब गोभी अच्छे से उबल जाएगी तो मैं उसके अंदर आलू भी ऐड कर दूँगी। तो एक हल्का सा ट्वेंटी थर्टी परसेंट हमें आलू गोभी दोनों को पका लेना है। गोभी में थोड़ा सा लेट लगता है, इसलिए मैंने उसको पहले डाला और उसके बाद फिर मैंने आलू ऐड किए हैं। बीच बीच में मैं दाल को देखती भी जा रही हूँ, उसको चलाती भी जा रही हूँ, क्योंकि वो ऊपर तक उफन उफन के आ रही थी। यहाँ पे देखिए आलू गोभी हो गए हैं, तो इसको मैंने छान करके निकाल लिया है, अलग मैं इसको रख लूँगी। अभी मैं एक पैन के अंदर लूँगी थोड़ा सा ऑयल, सरसों का तेल लिया है मैंने। इसके अंदर हम ऐड करेंगे ज़रा सा जीरा, सूखी लाल मिर्च यहाँ पे दो मैं ऐड कर रही हूँ, और बस इसके अंदर कुछ भी ज़्यादा हमको नहीं डालना है, हल्का सा हींग भी ऐड कर दिया है। और बस ये जो आलू और गोभी है हम इसके अंदर डाल देंगे और इसको हम लगातार भूनते रहेंगे, बीच-बीच में ढकेंगे भी क्योंकि ये अच्छी तरीके से कुक नहीं है, अभी कच्ची ही है, तो बीच-बीच में ढकते हुए चलाते हुए हम इसको पका लेंगे। थोड़ा सा नमक भी हम इसमें ऐड कर देंगे क्योंकि जो पहले हमने पानी में डाला वो बहुत कम था, तो नमक डाल करके ढक देते हैं इसको। भुजिया हमारी लगभग हो चुकी है, तो इसके अंदर हम लास्ट में एकदम थोड़ा सा धनिया का पाउडर मिलाएंगे, थोड़ा सा बिल्कुल, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और ये डालने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। जब ये धनिया अच्छी तरीके से भुन जाएगी, इसकी खुशबू बढ़िया सी आने लगेगी, तो हम हरे धनिया के पत्ते इसके अंदर डालेंगे। अच्छी तरीके से इसको भी भून लीजिए साथ में। और बस ये हमारी एकदम सिंपल वाली भुजिया बनके तैयार है। और जब भी हम कुछ थाली बनाते हैं तो इस तरीके की सूखी सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है।
और आप इसको मसालेदार भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने इसको ज़्यादा मसालेदार नहीं बनाया, सिर्फ धनिया का इस्तेमाल किया है। दूसरी जो रेसिपी और जो आज की स्पेशल रेसिपी है वो मैं आपसे यहाँ पे शेयर करने वाली हूँ। ये है METHI MATAR MALAI, जिसके लिए सारे इंग्रेडिएंट मैंने यहाँ पर रखे हैं, मटर, मेथी और बाकी और सारी चीज़ें। तो चलिए फटाफट इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए पैन में मैंने लिया है थोड़ा सा ऑयल। सबसे पहले हम इसके अंदर डालेंगे काजू। यहाँ पे पंद्रह से बीस काजू आप ले सकते हो, डिपेंड करता है कि आप कितनी क्वांटिटी में कुक कर रहे हो। इसको भून करके हमने हटा लिया है। फिर हमने तेल के अंदर एक लौंग और एक इलायची डाला है। मोटे कटे हुए हमने यहाँ पे प्याज डाले हैं, तो एक बड़े साइज़ का प्याज या फिर दो मीडियम साइज़ के प्याज आप रफली चॉप कर दीजिए, वो इसमें ऐड कीजिए। जब इसका कलर चेंज हो जाएगा तब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे टमाटर। यहाँ पे तीन बड़े साइज़ के टमाटर हैं और इनको भी रफली चॉप करना है आपको। और बस इसको अच्छी तरीके से चला दीजिए, इसके अंदर सॉल्ट ऐड कर दीजिए और इसको ढक दीजिए। हमें तब तक इसको पकाना है जब तक ये टमाटर एकदम अच्छी तरीके से सॉफ्ट नहीं हो जाते। टमाटर हो गए हैं अच्छे से सॉफ्ट। इसके अंदर हम हल्दी डालेंगे, लाल मिर्च डालेंगे, लेकिन याद रखिए बहुत कम डालना है आपको, बिल्कुल दो चुटकी हल्दी डालना है, आधा छोटी चम्मच से भी कम लाल मिर्च डालना है। एक चम्मच मैंने इसमें धनिया, अगर पाउडर है तो पाउडर डाल लीजिए, मैंने पूरा धनिया ही इसके अंदर ऐड कर दिया। और आधा छोटी चम्मच मैंने इसके अंदर डाला है जीरा का पाउडर। बस हमें और ज़्यादा कुछ ऐड नहीं करना है। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि टमाटर अच्छे से गल गए हैं, तो इसको हम हटा लेंगे पैन से और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे, क्योंकि हमें इसको पेस्ट करके आ, मतलब पीस करके पेस्ट बनाना है। ये जो पैन है इसके अंदर बिल्कुल ज़रा सा हमने ऑयल डाला है और ये जो मेथी रखी हुई थी काट करके साफ़ करके ये हम इसके अंदर डाल देंगे। लगभग दो कप ये मेथी है और इसको बहुत अच्छे तरीके से भूनना है आपको। पहले तो ये मेथी इस तरीके से दिखेगी, फिर ये काफ़ी सारा पानी रिलीज़ कर देगी, कुछ ऐसी दिखने लगेगी और उसके बाद जब ये एकदम ड्राई ड्राई हो जाएगी ना, तब आपको इसको फ्लेम पर से हटा लेना है। यहाँ पे हम ना मटर चढ़ाने वाले हैं, तो इसके लिए थोड़े से पानी में मैंने लगभग डेढ़ कप तक मटर लिया है और इसको हम अच्छे से बॉईल करने वाले हैं जब तक ये एट्टी परसेंट तक कुक नहीं हो जाते। तो साइड बाय साइड मटर भी बॉईल हो रहा है और जो मेथी थी वो भी हो गई है, दाल भी हमारी डन हो गई है। तो मैंने सोचा दाल में तड़का लगा देते हैं। बहुत ही सिंपल वाली मैं दाल बना रही हूँ, तो इसीलिए सिंपल वाला उसमें तड़का भी जाएगा। सिर्फ हींग, जीरा, सूखी मिर्च और लहसुन का जो तड़का होता है वो दे रही हूँ मैं, और देसी घी में दे रही हूँ क्योंकि उसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। और दाल को लेके हम सारे लोग बड़े एक्साइटेड थे, क्योंकि मिट्टी के बर्तन के अंदर उसको स्लो कुक हम करने वाले हैं, तो उसको क्या, उसका कैसा टेस्ट आता है वो सब टेस्ट करने के लिए सभी लोग एक्साइटेड थे। तो आज जोश जोश में बहुत सारा मैंने एक्साइटमेंट में कुकिंग कर लिया, क्योंकि मुझे लगा चलो ये भी बना लेती हूँ, ये भी अच्छा लगेगा, एक थाली जैसा पूरा प्रॉपर हो जाएगा और आप लोगों को आइडिया भी मिल जाएगा कि आज शाम आपको क्या बनाना है। दाल ना हमारी ऑलमोस्ट डन है, आप लोग देख सकते हैं। थोड़ा सा मैं इसको तड़का डालने के बाद और उबालने वाली हूँ, लगभग दो से ढाई मिनट, और बस ये दाल एकदम होके तैयार हो जाएगी।
टमाटर प्याज का ये मसाला जो हमने बनाया था ये भी ठंडा हो गया है और इतना ठंडा हो गया कि हम इसको अभी अच्छे से ग्राइंड कर सकते हैं। तो इसका एक बढ़िया सा पेस्ट बना लेंगे हम। थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको ग्राइंड करना है ताकि ये जो दाने हैं ना धनिया की, अच्छे से ग्राइंड हो जाएं। जो काजू हमने भून करके रखे थे वो भी इसी के लिए रखे थे, वो भी साथ में ही ऐड कर दिए हैं और बढ़िया सा पेस्ट बन के तैयार है। अभी हम क्या करेंगे, एक नॉनस्टिक पैन के अंदर थोड़ा सा ऑयल लेंगे। इसके अंदर हम डालेंगे बड़ी इलायची, एकदम आधी छोटी चम्मच से भी कम जीरा का हम इसमें तड़का देंगे और उसके बाद ये जो ग्रेवी है वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। ग्रेवी हमने जैसे बनाई है ये बहुत अच्छे से भुनी है, तो इसको भूनने की कोई ज़रूरत नहीं है। जस्ट आप ग्रेवी डालिए, फिर आप पानी डाल दीजिए, आपको जितना भी इसको कंसिस्टेंसी इसकी रखनी है उस हिसाब से। और ये जो ग्रेवी है ये बहुत ही मसालेदार कलर की नहीं बनती है, लाल कलर की नहीं बनती है, ये बेसिकली मलाई कलर की, थोड़ी सी वाइट थोड़ी सी येलो, इस टाइप की ये ग्रेवी बनके तैयार होगी। तो जस्ट मैंने पानी और नमक इसमें ऐड कर दिया है। ग्रेवी में जैसे ही बॉईल आ गया है, हमने इसके अंदर बॉईल किए हुए मटर ऐड कर दिए हैं, साथ ही में भुनी हुई मेथी भी ऐड कर दी है, काफ़ी कम सी रह जाती है ये। इसको अच्छी तरीके से हम करेंगे मिक्स और अब हम इन दोनों को साथ में मिलाकर, इन तीनों को बेसिकली साथ में मिलाकर बॉईल करने वाले हैं दो मिनट तक। अभी मैं इसके अंदर ना एक कप तक मिल्क ऐड करूँगी। अभी देखिए इसमें अच्छे से बॉईल आ गया, सारी चीज़ें अच्छे फ्लेवर्स जो हैं एक दूसरे में मिक्स हो गए हैं। तो एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा ही ये मिल्क होगा, वो मैंने निकाल लिया है। और बोलते हैं कि जब भी आपको किसी चीज़ में मिल्क ऐड करना हो तो वो सब्ज़ी, वो ग्रेवी पहले थोड़ी सी मिल्क के अंदर ऐड करो, उसको मिक्स करो और देन फिर ऐसे ऐड करो तो दूध फटता नहीं है। तो इसीलिए मैंने ये टिप ट्राई किया है और इस तरीके से मैंने इसके अंदर मिल्क ऐड कर दिया है। इसको ना आपको लगातार चलाते रहना है, लगातार आपको इस तरीके से स्पैचुला से इसको चलाते रहना है जब तक ऐसे बॉईल नहीं आ जाता। जैसे ही ये बॉईल आ जाएगा उसके बाद मैंने आधा कप इसके अंदर जो घर का क्रीम था, जो हम मलाई उतारते हैं ना दूध के ऊपर से, वो मैंने ऐड कर दिया। ये मेरे पास थोड़ा कम था, इस रेसिपी में थोड़ा और ज़्यादा डिमांड करता है, तो इसलिए फिर जो स्टोर बॉट ये क्रीम आती है ना, ये भी मैंने वन एंड हाफ़ टी स्पून इसके अंदर ऐड कर दिया है। इसका कुछ इस तरीके से कलर चाहिए, हालांकि ये थोड़ा सा कुक होने के बाद हल्का सा और येलो कलर पकड़ेगा, बट ऐसा ही कुछ इसका कलर होता है। इसके अंदर मैंने ऐड किया कस्तूरी मेथी, साथ ही में मैं इसके अंदर ऐड करूँगी हल्का सा गरम मसाला। बस ढक करके हम तब तक इसमें बॉईल लगा लेंगे जब तक ऊपर थोड़ा सा ऑयल नहीं आने लगता, इसका ऑयल सेपरेट नहीं होने लगता। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये एकदम परफेक्टली बन के तैयार है। अब हम इसको सर्व कर देंगे और थोड़ा सा मैंने डेकोरेट किया है ऊपर से क्रीम एंड धनिया पत्ता के साथ में। और ये हमारा METHI MATAR MALAI एकदम बनके तैयार है, जो कि टेस्ट वाइज बहुत अच्छा रिच एंड शाही टाइप का बना था। ये रेसिपी मस्ट ट्राई है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रोटी पूड़ी paratha के साथ में ये अमेजिंग लगने वाला है।
साथ ही मैं बना रही हूँ अब रोटी, तो एक पूरा थाली मैं प्रिपेयर कर रही हूँ और ये थाली बहुत ही ईजी है because METHI MATAR MALAI की जो सब्ज़ी है वो बहुत ही ईजी है, झटपट से बन जाती है। तो ये थाली आप बोल सकते हैं अंडर सिक्सटी मिनट आप तैयार कर सकते हो। अगर आप अपना जो दाल है ना उसको उसमें कुक ना करो मिट्टी के पॉट में, बिकॉज़ उसमें मुझे लगता है कुछ एक घंटा दस मिनट या पंद्रह मिनट के आसपास उसमें टाइम लग गया था दाल कुक होने में। वैसे मैंने जब तक और सारी चीज़ें की दाल बन चुकी थी, लेकिन स्टिल अगर आप जल्दबाजी में खाना बना रहे हो या अंडर सिक्सटी मिनट आपको पूरी थाली प्रिपेयर करनी है तो मैं रिकमेंड करूँगी कुकर ही यूज़ करें। तो बस मैंने रोटियाँ भी सेक ली हैं, राइस मैंने मीन वाइल बना ही लिए थे और मेरी ये थाली तैयार है। आइए दिखाती हूँ आपको थाली में क्या-क्या है। METHI MATAR MALAI है, दाल है, साथ ही मैंने बूंदी का सिंपल वाला रायता बनाया है, आलू गोभी की ये भुजिया थोड़ी सी अलग स्टाइल बनाई है, बहुत टेस्टी लग रही थी देखने में भी और खाने में भी। साथ ही मैंने ये जो सिरके वाले प्याज होते हैं ये बनाए हैं, बॉइल्ड राइस है, सिंपल नॉर्मल जो घी राइस होता है वो बनाया है, रोटी है, पापड़ है और बस इस थाली में और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। अचार आप रख सकते हो, बाकी मुझे नहीं लगता किसी चीज़ की ज़रूरत है। और ये थाली जस्ट अंडर सिक्सटी मिनट बन जाएगी और पसंद भी सबको बहुत आएगी। तो ये यमी यमी सा आज का हमारा डिनर था।
खत्म।
खत्म, फिनिश, समाप्त।
नहीं समाप्त।
शहंशाह अजीम शान शहंशाह के लिए शाही थाली प्रस्तुत की जा रही है। चलो खाओ, सारी ख़त्म करनी है, नहीं बहुत पीटूंगी।
शहंशाह के साथ ये क्या हुआ? चावल गुड़ गुड़ बॉय गुड बॉय, पापड़ गुड बॉय, प्याज ये दोनों ले सकते हो। सबसे पहले ये दोनों रायता और ये बाहर कर दो।
हम्म।
बहुत भीड़ है।
तुम्हें तो चाहिए थी ना अजीम शान शहंशाह की थाली, तुमने बोला था कि पापा को नहीं देना मेरे को देना, तो मैंने हाँ तो तुम ख़त्म नहीं कर पाते ना, ख़त्म करना है इसीलिए मेरे को ख़त्म कर
आप हमेशा पापा को देते हो।
भाई जो लेगा उस थाली को खत्म करेगा, फिनिश, देन ओनली मिलेगा।
ख़त्म करेगा बस।
बताओ।
ज़्यादा ये वाली सब्जी बढ़ गई, ये ज़्यादा ही सब्जी दे दी।
हाँ?
कैसे टेढ़ी मेढ़ी थाली करके रखी हो?
मम्मा
अरे वो वाला वैसे लाल मिर्च और काला मिर्च नहीं सजाए, नहीं अच्छा है।
मम्मा ये क्या बनाया है आपने? बहुत बढ़िया है।
हैं?
हम्म।
उनको तुम ऐसे, तुम्हारे पे तो वो भरोसा नहीं है। तुम तो मम्मा की बनाई हुई हर चीज को बहुत बढ़िया है।
क्या रह गया? दाल रह गया।
रुक जाओ।
अच्छा ये मटर है।
हम्म,
हम्म।
It has a different taste. सो गए थे क्या बाबू? सो गए थे पापा? अंधेरा सो गए हैं लगता है क्या? सो जाइए फिर, सो गए तो सो जाइए, कल बात करेंगे। सब ठीक? हाँ सब ठीक है पापा।
एक बार थाली दिखा दो।
सो बाबू ये खाना खा रहे?
खाना दादाजी देखो क्या बनाया है खाने में। मैं खाना तो खा रहा हूँ लेकिन मम्मा को नाम पता है इसका। मलाई, मलाई मटर सब्जी।
चलिए सो जाइए पापा, कल बात करेंगे, ठीक है?
मैं आशा करती हूँ कि आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी, रेसिपीज़ पसंद आई होंगी। अगर कुछ भी इस वीडियो में पसंद आया तो उस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चाहे वो कुकिंग हो, चाहे वो रेसिपी हो, चाहे हो मेरा डेली रूटीन, कुछ भी पसंद आया हो तो लाइक करके ज़रूर जाना है। चलिए वीडियो में यहीं पे एंड करती हूँ और आपसे मिलती हूँ मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.